पूरा बांग्लादेश हिंसा की आग में जल रहा है। आरक्षण की आग में शुरू हुआ विरोध प्रदर्शन इतना बढ़ गया कि बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना को न सिर्फ इस्तीफा देना पड़ा बल्कि उन्हें अपना देश भी छोड़ना पड़ा। बांग्लादेश की सबसे मजबूत महिला का ये हाल आप देख सकते हैं, किस तरह से हिंसा की आग में झुलस रहा बांग्लादेश। शेख हसीना के सियासी तख्ता पलट तक पहुंच गया और उन्हें देश छोड़ना पड़ा। इतना ही नहीं, बांग्लादेश में जो प्रदर्शनकारी है वो प्रधानमंत्री आवास में घुस गए। प्रधानमंत्री आवास में घुसने के बाद की जो तस्वीरें हैं वो हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, किस तरह से बांग्लादेश में प्रदर्शनकारी dhaka में प्रधानमंत्री आवास में घुसे और अलग-अलग तरह के वो वीडियो बनाने लगे और ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रहे हैं। हालांकि बांग्लादेश में इंटरनेट सेवा को पूरी तरह से बैन कर दिया गया है, बावजूद इसके प्रदर्शनकारियों के दुस्साहस की तस्वीरें जो वायरल हो रही है वो हम आपको दिखा रहे हैं। कैसे एक आरक्षण को लेकर शुरू हुआ आंदोलन प्रधानमंत्री की कुर्सी तक पहुंच गया। प्रधानमंत्री sheikh Hasina को ना सिर्फ इस्तीफा देना पड़ा बल्कि उन्हें देश छोड़कर भागना पड़ा। खबर ये आ रही है कि ये देखिए तस्वीरें किस तरह से प्रधानमंत्री आवास में जो प्रदर्शनकारी हैं वो प्रधानमंत्री आवास में मौजूद तमाम जो चीज़ें हैं उन्हें छेड़ रहे हैं और न सिर्फ छेड़ रहे हैं बल्कि वीडियो भी बना रहे हैं। हम बात कर रहे थे एक प्रदर्शन जो आरक्षण की आग को लेकर शुरू हुआ था और इसमें इतना हिंसा हो गया कि बांग्लादेश में अब तक जो सूत्र हमें बता रहे हैं कि 300 से ज़्यादा प्रदर्शनकारियों की मौत हो गई है। और इस पूरे घटनाक्रम में जो आरक्षण को लेकर शुरू हुआ जो विरोध प्रदर्शन है उसमें बांग्लादेश में जो मुख्य विपक्षी पार्टी है उसके कार्यकर्ताओं को भी उसमें शामिल हैं। और अब ये बताया जा रहा है कि sheikh Hasina की जो पार्टी है उसमें जो कार्यकर्ता है उनको निशाना बनाया जा रहा है, हिंसा हो रही है, मारपीट की जा रही है। और sheikh Hasina के जो दफ्तर है, पार्टी का जो दफ्तर है उसको भी आग के हवाले कर दिया गया है। ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कि कैसे sheikh Hasina बांग्लादेश छोड़कर उन्हें भागना पड़ा। 45 मिनट का अल्टीमेटम दिया था सेना ने और उसके बाद sheikh Hasina तुरंत आनन फानन में रवाना हुई। और ये देखिए तस्वीरें, प्रधानमंत्री आवास में मौजूद ये प्रदर्शनकारी किस तरह से हाथों में हथियार ले रखे हैं और प्रधानमंत्री आवास में तोड़फोड़ कर रहे हैं। ये देखिए, प्रदर्शनकारी प्रधानमंत्री आवास में घुसे और भागते हुए प्रधानमंत्री आवास पर कब्जा जमा लिया। तोड़फोड़ की जा रही है, मारपीट की जा रही है। जो sheikh Hasina के समर्थक है उनके साथ मारपीट हो रही है। ये स्टूडेंट प्रोटेस्ट है। आप देखिए कैसे, क्या इसे स्टूडेंट प्रोटेस्ट कहा जाएगा। ये देखिए तस्वीर प्रधानमंत्री आवास की। प्रधानमंत्री के बेडरूम पे ये पहुंचकर ये जो प्रदर्शनकारी है वो नारेबाजी कर रहा है और फोटो खिंचवा रहा है, वीडियो बना रहा है। ये तस्वीरें देखिए, ये किसी भी तरह से स्टूडेंट्स तो नहीं हो सकते क्योंकि स्टूडेंट्स का काम पढ़ने का होता है, लेकिन जब स्टूडेंट्स हिंसा की तरफ बढ़ जाए और प्रधानमंत्री के आवास तक वो कूच करने लग जाए तो फिर सवाल उठना लाजमी है। अब सवाल सबसे बड़ा यह है कि sheikh Hasina के बाद बांग्लादेश का सियासी भविष्य भविष्य क्या होगा, ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन अभी तो सेना ने पूरी कमान संभाल ली है। आर्मी चीफ sheikh Hasina के भागने के बाद, देश छोड़ने के बाद आर्मी चीफ सामने आए और उन्होंने देश की जनता को ये भरोसा दिलाया कि आर्मी अंतरिम सरकार चलाएगी। साथ ही साथ उन्होंने ये जो प्रदर्शनकारी है उन्हें वापस अपने अपने घर में लौटने के लिए कहा है। ये देखिए किस तरह से प्रदर्शनकारी इस मूर्ति पर चढ़कर उसे तोड़ रहे हैं। ये एक बड़ा सवाल है कि बांग्लादेश में हिंसा की आग, आरक्षण की आग कब शांत होगी, ये तो आने वाला समय ही बताएगा, क्योंकि अब ना सिर्फ वहां पर विरोध चल रहा है बल्कि अब सियासी तख्ता पलट भी हो गया है, तो अस्थिरता की तरफ बांग्लादेश पहुंच गया है। अब देखना यह होगा कि अब नई सरकार कब बनती है और कब बांग्लादेश में शांति स्थापित होती है। लेकिन कुल मिलाकर प्रदर्शनकारियों का प्रधानमंत्री आवास में घुसना और तोड़फोड़ करना ये किसी भी तरीके से जायज नहीं कहा जा सकता। अब तक की हिंसा में 300 से ज्यादा लोग के मारे जाने की भी खबर सामने आ रही है।